आरा के संदेश से राज़त विधायक की रंदेवी के पैत्रिक आवास सेहित कई थिकानों पर CBI की रेट दरजुनों की संख्या में CBI अधिकारी और भारी संख्या में CRPF के जमान राज़त विधायक की अग्याव स्थित आवास के अंदर कर रहे हैं चापे मारी बिहार के आरा संदेश विधान सभा से राज़त विधायक की रंदेवी और पूर विधायक अरण यादो के पैत्रिक आवास अग्याव शेहित कई थिकानों पर आज सुबह से CBI की चापे मारी चल रही है जहां CBI के द्वारा चापे मारी की खबर मिलते हैं राज़नेति गलियारों में हल्चल मच कही है संदेश के राज़त विधायक की रंदेवी के पती और संदेश के पूर विधायक अरण यादो लालू परिवार के बेहत करीवी निताओं में से माने जाते हैं वही अग्याओ इस्थत राज़त विधायक के आवास पर चल रही CBI चापे मारी के जानकारी मलते हैं आसपास सहित आरा मुख्याले से सैक्डो राज़त निता मौके पर पहुँच कहे हैं और राज़त निता को जानबूच कर परिशान करने का आरूप केंद्र में बैठी वीजेपी सरकार पर लगा रहे हैं बताय जा रहा है कि राज़त विधायक के आवास पर दरज़नू के संख्या में CBI अधिकारी और भारी शंख्या में CRPF जवानों के टुकडी घर के अंदर प्रवेश कर उनके चल अचल संपत्ति की जाच परताल कर रही है जबकि CBI रेट के दर्मियान राज़त विधायक किरन देवी और उनके पती राज़त के पुरुविधायक अरुण यादो अपने अग्याओं विस्थित पैत्रिक आवास पर मौजूद हैं दोरान CBI के मैला और पुरुष के टीम अग्याओं के पैत्रिक निवास पर पहुंची है और घर की तलासी के साथ सारे दस्तावेश खंगाले जा रहे हैं विधायक किरन देवी से बंद कमरे में पूस्ताज भी की जा रही है अवास के अंदर और बाहर CRPF की बड़ी टुकडी भी तैनात की गई है घर के अंदर सभी तरह के दस्तावेश खंगाले जा रहे हैं चल चल संपत्ती का डिटेल लिया जा रहा है मामला पटना में फ्लैट खरेदे से जुड़ा हुआ बताया जा रहा है फिलहाल अरुनियादो विधायक किरन देवी के रिस्तदार एउम कारेकरताओं का कहना है कि जान बूच कर अरुनियादो को किसी साजिस के तथ फसाया जा रहा है उन्होंने का कि हम लोग कोई ऐसा गलत काम नहीं करते फिलहाल सीबियाई की रेट जा रही है अभे तक सीबियाई की अधिकारियों ने इस मामली में कोई बेजानकारी सारवजेनिक नहीं किया लेकिन प्लॉट खरेदने से जुड़ा मामला बताया जा रहा है बता दे की पूरविधायक अरुण यादो वा विधायक किरंडेवी लालो यादो के काफी करीबी माने जाते हैं जहां सीबियाई की रेट पड़ी है अरुण यादो के करीबी एवं परिवार के शदस का कहना है कि जानबूच कर फसाय जा रहा है इतने सुना होगा गुरुकुल लेकिन अब देखने को कहा मिलता है परन्तु आज भी कहीं कहीं ऐसा विध्याले है जहाँ पर गुरुकुल की परंपरा देखने को मिलती जहाँ पर संस्कार और अनुसासन उठकूट कर भरे हुए आरामे मजवाई स्थित संहावनावास से उच बिद्याले उसका जीता जाकता होता है जहाँ पर सिख्षा के साथ साथ संसकार और अनुसासन बच्चों के अंदर कूट-कूट कर भरे जाते है जहाँ पर बच्चों के अंदर आत्मिन भरता और साध्गी के गुण पिर्वए जाते है स्वक्ष वातावर्ण, सुंदर महोल, अनुसासन, संसकार और साध्गी का प्रतिक संहावनावास से उच बिद्याले पुसल सिख्षकों के नितितों में सिख्षा के साथ साथ